हेलो दोस्तों once again welcome back to my channel. आज इस वीडियो में आपके साथ कुछ सस्ते दामों में मिलने वाले पौधों के नाम शेयर करूँगी, जिन्हें मई और जून के मंथ में आप लाने के बाद इसे इसी सीज़न कटिंग से फ्री में एक से दो पौधे भी बना सकते हैं। तो चलिए इस छोटी सी वीडियो में इन पौधों के नाम जान लेते हैं और साथ ही थोड़ी थोड़ी सी केयर भी मैं शेयर करती रहूँगी, जिससे इन पौधों को लाने के बाद आपको इनकी केयर करने में मदद मिले। पंद्रह से बीस रुपए में कुछ ऐसे पौधे होते हैं जिनको देखकर हमारा मन बहुत ही ज़्यादा खुश हो जाता है। पौधे इतने खूबसूरत होते हैं कि उनमें फूलों की ज़रूरत नहीं होती है। इस पौधे को आयरेंशन कहते हैं और आयरेंशन के कलर आप देखिए सबसे पहले। इनकी लीव्स का कलर बहुत ही प्यारा होता है, साथ ही इनके स्टेम का जो कलर होता है वो बेबी पिंक कलर का होता है। बहुत ही सुंदर एक इंडोर और आउटडोर रखने वाला पौधा होता है। ज़्यादा धूप की इसे ज़रूरत नहीं होती है, पानी की ज़रूरत होती है, साथ ही ये पौधे बहुत जल्दी मल्टीप्लाई भी होते रहते हैं कटिंग के थ्रू। कुछ पौधों में अनगिनत कलर होते हैं, जैसे हमारा ये कोलियस का पौधा है। कोलियस में इतने सारे कलर होते हैं और इतनी खूबसूरत इनकी डिज़ाइनर लीव्स होती है कि इन पौधों को अगर हमने अपने गार्डन में लगाया तो अगर हमारे गार्डन में फूल नहीं खिल रहा है तो इनके कलरों की वजह से हमारे गार्डन में फूलों की कमी हमें बिल्कुल भी महसूस नहीं होती है। साथ ही ये पौधे 20 से 25 रुपए में एक छोटा छोटा पौधा हमें मिल जाता है कहीं पर भी। बड़े से छोटे नर्सरी में इनकी ढेरों सारी वैरायटी मिल जाएँगे आपको। साथ ही ये पौधे आगे आने वाले दिनों में या इसी टाइम से नर्सरी से लाने के बाद आप आफ्टर फिफ्टीन डेज़ के बाद इसे कटिंग से ग्रो कर सकते। कटिंग इसकी बहुत जल्दी लग जाती है। तो इतने प्यारे प्यारे पौधों को आप नर्सरी से लाना इस टाइम बिल्कुल भी ना भूलें। कुछ पौधों का कलर इतना डार्क होता है, उनकी लीव्स का कलर देख के हमारा मन बहुत ही ज़्यादा खुश हो जाता है। साथ ही ये पौधे हमें फूल भी देते हैं तो डबल बेनिफिट होता है। सस्ते दामों में मिलने वाला ये जो पौधा है, इसे पर्पल हार्ट कहते हैं। पर्पल हार्ट का एक छोटा सा प्लांट है, हमें 10 से 15 रुपए में मिल जाता है बहुत ही आराम से। कुछ पौधे इतने हार्डी होते हैं कि उनको लगाने के बाद ही हमें पता चलता है उनके बारे में। ये जो पौधा है, इसे हैंगिंग बास्केट में लगाने से बहुत ही सुंदर लगता है। ग्राउंड कवर के लिए बहुत लोग यूज़ करते हैं। ये ओनली दस रुपये में एक छोटा सा पौधा हमें मिल जाता है नर्सरी में। इस टाइम अगर आप नर्सरी जा रहे हैं तो ट्रंगल हार्ट को सर्च करके ज़रूर खरीदिएगा। ट्रंगल हार्ट एक इतनी तेज़ी से फैलने वाला हैंगिंग बास्केट का प्लांट होता है, साथ ही एक हार्डी सेकुलेंट्स होता है जिसे हम धूप में भी परमानेंट रख सकते हैं। कटिंग इसकी बहुत जल्दी लग जाती है। एक सिंगल लीव्स भी अगर आप ग्रो करना चाहते हैं तो भी इनकी देखिए छोटी छोटी सी पत्तियाँ होती है, इससे एक प्लांट हम तैयार कर सकते हैं बहुत ही आराम से। ट्रंगल हार्ट की जो प्राइस होती है ऐसे बीस से पच्चीस रुपये में हमें छोटा पौधा मिल जाता है। तो कोशिश कीजिए जब भी आप पौधा लाए तो छोटा पौधा लेके आए, छोटे पौधे की थोड़ी सी प्राइस भी कम होती है और हमें सस्ते दामों में भी पौधा मिल जाता है। पीलिया एक्सप्रेसो बहुत ही तेज़ी से फैलने वाला एक इंडोर आउटडोर प्लांट होता है। इंडोर में भी ये बहुत आराम से चलता है। अगर रोशनी बिल्कुल भी नहीं है, आपके घर में ऐसा कोई एरिया है जहाँ पर आप ग्रीनरी चाहते हैं तो आप पीलिया एक्सप्रेस को ज़रूर ऐड कीजिए। कटिंग से ये बहुत जल्दी फैल जाता है और इनकी जो स्टार्टिंग प्राइस होती है, ऐसे 25 से 20 रुपये में ये पौधा हमें मिल जाता है। रियो की ये जो वैरायटी है, बहुत ही सुंदर लगता है। रियो की दो से तीन वैरायटी होती है। इसके बैक का कलर होता है, देखिए डार्क पर्पल और ऊपर ग्रीन कलर होता है। ये मल्टीप्लाई बहुत जल्दी हो जाता है, इनको कटिंग करने की ज़रूरत नहीं होती है। आसपास इनके ढेरों सारे बेबी प्लांट ग्रो होते हैं, बस उनको डिवाइड करके आप हैंगिंग बास्केट में ग्राउंड अगर है आपके पास तो ग्राउंड कवर के लिए भी इस पौधे को ऐड कर सकते हैं। रियो का एक छोटा सा बेबी प्लांट अगर आप नर्सरी से ले आएँगे तो दस रुपये में, पंद्रह रुपये में आपको मिल जाएगा। कुछ पौधे इतने खूबसूरत होते हैं कि उनको देखकर हमें उनके दाम के बारे में बिल्कुल भी पता नहीं चलता। देखिए इनके ऊपर की लीव्स का कलर वाइट होता है, फिर पैरेट, फिर ग्रीन और कभी-कभी पिंक शेड में भी होता है। ये पौधा छोटे से गमले में भी लग जाता है और इस पौधे को बिरयानी कहते हैं। काफ़ी सुंदर लगता है मुझे ये पौधा और नर्सरी में ये पौधा हमें अगर छोटा पौधा आप ले रहे हैं, जैसे ये बहुत बड़ा पौधा है तो आपको हंड्रेड रुपीज़ में मिलेगा। अगर छोटा सा पौधा ले रहे हैं तो आपको चालीस से पचास रुपये में एक पौधा मिल जाएगा। कुछ पौधे इतने हार्डी होते हैं कि एक बार अगर हमने अपने गार्डन में उसे ऐड किया तो हमारी कई पीढ़ियाँ उन पौधों को देख सकती है और बहुत ही आराम से उसे मल्टीप्लाई भी कर सकती है। ड्रेसिना की कोई भी वैरायटी हो, हर वैरायटी बहुत ही हार्डी होती है। इस वैरायटी को ड्रेसिना कंपैक्टा कहते हैं। रेड कलर की इनकी लीव्स होती है, देखिए बहुत ही प्यारा लगता है। अगला पौधा हमारा डेविक से बैकबोन है। इनकी दो कलर मिलती है, एक ग्रीन और ये वेरीगेटेड लीव्स वाला पौधा है। बहुत ही प्यारा इसका कलर होता है, बहुत ही हार्डी पौधा है। इस पौधे को अगर आप ग्राउंड में लगा रहे हैं तो ये बहुत तेज़ी से बढ़ जाते हैं। इतने सुंदर से पौधे को आप 20 से 25 रुपए में ला सकते हैं। छोटा पौधा लाने की कोशिश कीजिए स्टार्टिंग में, सस्ते दामों में भी मिल जाते हैं और उन पौधों को बड़ा करने में मज़ा भी आता है। फिर उनकी केयर के बारे में हमें पता भी चलता रहता है। सिल्वर युका भी एक बहुत ही हार्डी प्लांट होता है। कलर इसका बहुत ही प्यारा होता है। इतना हार्डी पौधा है कि अगर इस तेज़ गर्मी में भी आप धूप में रख रहे हैं और इसे पानी देना एक हफ्ते तक भूल जा रहे हैं तो भी ये पौधा बहुत आराम से सर्वाइव कर लेता है। इसका एक छोटा पौधा हमें 20 से 25 रुपए में मिल जाता है। मैं अपने लोकल नर्सरी का प्राइस बोल रही हूँ, हर एरिया की प्राइस अलग होती है। बड़े-बड़े शहरों में नर्सरी में जो पौधे मिलते हैं उनकी प्राइस थोड़ी सी महँगी होती है। तो कोशिश कीजिए छोटे पौधे लाने की। नर्सरी वालों को अगर हम बोलते हैं कि हमें छोटे पौधे ला के दीजिए तो वो छोटे पौधे ला के भी देते हैं और सस्ते प्राइस में मिल भी जाता है, क्योंकि मैं ऐसे ही करती हूँ। हमारा मोरपंखी का पौधा भी इतना ही हार्डी पौधा है। इसका बड़ा पौधा हमें बहुत ही महँगे प्राइस में मिलता है। अगर छोटा पौधा लेके आएंगे तो 40 से 50 रुपए में एक छोटा पौधा हमें मिल जाता है।
गर्मियों में अगर आपने क्रोटन को ऐड नहीं किया तो आपका गार्डन अधूरा रह जाएगा। क्रोटन की बहुत सारी वैरायटी होती है, इनकी लीव्स का कलर बहुत ही प्यारा होता है, एक ही पौधे में ढेरों सारे कलर आपको दिखने को मिल जाता है। क्रोटन की जो वैरायटी होती है, एक हाइब्रिड होती है और एक देसी होती है। देसी में जो पौधे होते हैं वो तीस से चालीस रुपए में हमें मिल जाता है छोटा छोटा पौधा। ये मैं आपको देसी वैरायटी दिखा रही हूँ जो इजीली कहीं पर भी नर्सरी में मिल जाते हैं सस्ते दामों में। ये भी हमारी देसी वैरायटी है जिनकी लीव्स काफ़ी लंबाई तक पहुँचती है और कर्ली लीव्स वाली भी क्रोटन होती है, वो भी सस्ते प्राइस में मिल जाती है। क्रोटन मुझे बहुत ही प्यारा लगता है। सबसे अच्छी बात है कि रेनी सीजन में इसे बहुत जल्दी हम मल्टीप्लाई भी कर सकते हैं। तो मेरे पास तो क्रोटन की ढेरों सारी वैरायटी है क्योंकि इसे इंडोर आउटडोर हम दोनों साइड रख सकते हैं। कितने डिफरेंट कलर की इनकी लीव्स होती है। ये जो हमारा पौधा है इसे एल्युमिनियम प्लांट कहते हैं या वाटरमेलन पीलिया कहते हैं। देखिए ग्रीन कलर की लीव्स में जो हमारा वाइट कलर का ये डॉटेड है, ये दिखने में कितना प्यारा लगता है। ये पौधा भी हमें बीस से पच्चीस रुपए में मिल जाता है। छोटा पौधा लाएंगे तो आपको ऐसे ही प्राइस मिलेगा, बड़े पौधे की प्राइस थोड़ी सी महंगी होती है। ये भी एक हार्डी पौधा है, तो अगर आप नर्सरी जा रहे हैं तो एल्युमिनियम प्लांट को लाना बिल्कुल भी ना भूलें। इंडोर में बहुत लोगों के पौधे ख़राब हो जाते हैं तो आप स्नेक प्लांटों को इंडोर के लिए रख सकते हैं। एक हार्डी और परमानेंट होने के साथ साथ बहुत सारे इनकी आजकल वैरायटी हमें नर्सरी में मिल जाते हैं। ड्रॉप वैरायटी और ये देसी वाली वैरायटी है जो बहुत ही टॉल में जाती है। ये जो वैरायटी है ये तो बहुत ही सस्ते प्राइस में मिल जाता है हमें नर्सरी में, बीस से पच्चीस रुपये में हमें एक पौधा मिल जाता है। तो स्नेक प्लांट को भी आप ज़रूर ऐड कीजिए। देखिए ये ग्रीन कलर की वैरायटी है और ये देखिए इनकी लीव्स थोड़ी सी अलग है। तो ऐसी बहुत सुंदर सुंदर इनके कलर होते हैं, तो स्नेक प्लांट को ज़रूर लाइएगा। स्टार फाइकस की भी बहुत सारी वैरायटी होती है, ग्रीन और ये वेरीगेटेड लीव्स वाला, ये मुझे बहुत ही प्यारा लगता है। बहुत बड़े बड़े इनके प्लांट हो जाते हैं। छोटे पौधे अगर आप ला रहे हैं तो तीस से पैंतीस रुपये में एक पौधा मिल जाता है। कलर इनके बहुत खूबसूरत होते हैं, इंडोर आउटडोर आप दोनों साइड रख सकते हैं। ये जो पौधा है देखिए इनकी जो लीव्स होती है वो मुड़ी हुई रहती है, थोड़ी सी कर्ली लीव्स होती है। ये अभी मैंने प्रूनिंग कर रखा है, इसी की वजह से इनकी छोटी छोटी सी लीव्स अभी ग्रो हो रही है। सूट्स भी बहुत सारे न्यू ग्रो हो रहे हैं। कलर आप देखिए एक ही लीव्स में कितने सारे कलर आपको नज़र आ रहे हैं और इसके फ्लावर भी खिलते हैं वो जो दिखने में बहुत ही प्यारा लगता है। कुछ सस्ते दामों में मिलने वाले पौधे बहुत ही लक्की भी होते हैं, उनमें से हमारा जेट प्लांट है। जेट प्लांट के लीव्स बहुत ही छोटे छोटे से होते हैं और इस पौधे को हम किसी भी शेप में बना सकते हैं। बहुत ही प्यारा एक हार्डी प्लांट होता है। छोटा पौधा लाइए तभी आपको बीस से पच्चीस रुपए में मिलेंगे, नहीं तो ये पौधा काफ़ी महंगे प्राइस में मिलता है।
इंडोर आउटडोर दोनों साइड रख सकते हैं, ज़्यादा पानी की ज़रूरत नहीं होती, बहुत ही कम पानी में ये पौधा बहुत ही ज़्यादा खुश रहता है। इस छोटे से पौधे में आप कलर नोटिस कर सकते हैं, कितने सारे कलर आपको नज़र आ रहे होंगे। और देखिए, ये इतना प्यारा पौधा है कि एकदम फुटबॉल की तरह शेप ले लेता है। इसकी कटिंग हम जैसे करेंगे, ऐसे ही गोलाई में ये बढ़ता रहता है। इस पौधे को नेंथरा कहते हैं। नेंथरा की बहुत सारी वैरायटी होती है, ग्रीन वैरायटी भी होती है, लेकिन ये कलरफुल बहुत ही प्यारा होता है। सस्ते दामों में मिलने वाला ये पौधा है। इस पौधे को हम बीस रुपये में ख़रीद सकते हैं, एक छोटा पौधा। अगर आप नर्सरी जा रहे हैं तो स्वीट पोटैटो वाइन को ख़रीदना बिल्कुल भी ना भूलें। समर सीजन में तेज़ी से बढ़ने वाला ये एक वाइन प्लांट है। कलर देखिए इसकी बहुत ही प्यारा होता है और ये पौधा हमें पंद्रह रुपये में मिल जाता है बहुत ही आराम से। तो ये थे कुछ सस्ते पौधे जिनको आप बहुत आराम से इस टाइम नर्सरी से लाके अपने घर में ऐड कर सकते हैं। तो आज की वीडियो में इतना ही है। वीडियो कैसा लगा कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। चैनल में पहली बार है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा बेल आइकन के साथ। तो नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। जय हिंद, जय भारत, राधे राधे।